जैसा कि हम सभी जानते हैं, अगर संसार में कोई घटना घटित होती है, जैसे क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, कब हुई थी, कैसे हुई थी, कहाँ हुई थी, किस किस ने उसमें भाग लिया था, हमें कैसे इसकी जानकारी प्राप्त होती है? इतिहास से। उसके उसका इतिहास लिखा हुआ है, उससे हमें पता चलता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति क्यों हुई थी, कब हुई थी, कहाँ हुई थी, कैसे हुई थी, किस लिए उसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, उस तभी हमें इसकी जानकारी प्राप्त हो पाती है। ऐसे ही अगर हम कोई भाषा पढ़ रहे हैं तो उसका क्या इतिहास था, क्या उसके बारे में लिखा गया, कैसे, कहाँ से लिखी गई, कैसे लिखी गई, क्यों लिखी गई, इसी की जानकारी हम प्राप्त करते हैं। कैसे प्राप्त करते हैं? उसके इतिहास से प्राप्त करते हैं। तो उसका इतिहास क्या है, यह भी ग्रंथों में लिखा गया है। इस तरह से हिन्दी साहित्य का भी एक ग्रंथ है और उसी में काल का विभाजन किया गया है और काल किस तरह से विभाजित किए गए हैं, किन किन नामों से विभाजित किए हैं, उन्हीं को आज हम पढ़ना आरंभ करेंगे। लेकिन आज हम पढ़ेंगे केवल आदिकाल से शुरुआत करेंगे, क्योंकि सर्वप्रथम हिंदी साहित्य में आदिकाल ही आता है, क्योंकि आदिकाल से ही हिंदी साहित्य की शुरुआत हुई थी। देखिए, आदि का मतलब होता है आरंभ करना, शुरुआत या आरंभ, शुरुआत या आरंभ। काल का मतलब होता है समय, अर्थात आरंभ का समय, आरंभ का समय, शुरुआत का समय, किसका? आदिकाल का। और आदिकाल कब से शुरू हुआ? एक हज़ार ईस्वी से, देख लीजिए, एक हज़ार ईस्वी से तेरह सौ पचास ईस्वी तक, अर्थात एक हज़ार तीन सौ पचास ईस्वी तक चला, अर्थात साढ़े तीन सौ साल आदिकाल रहा। आदिकाल का इतिहास माना जाता है। ठीक है, देखिए हिंदी साहित्य की जन्मकाल, अर्थात यहीं से ही, इस सन से ही, एक हज़ार से ईस्वी से ही आदिकाल का जन्म माना जाता है कि जब आदिकाल की शुरुआत हुई। इसको ही शिशुकाल कहा जाता है हिंदी साहित्य का। हिंदी साहित्य का शिशुकाल किसे कहा जाता है? आदिकाल को। कई बार ऐसा प्रश्न आ जाता है कि हिंदी साहित्य का शिशुकाल किसे कहा जाता है, किसे कहा, कहा जाता है? आदिकाल को। और इससे संबंधित भी प्रश्न आता है कि आदिकाल का प्रारंभ कब से कब माना जाता है। हिंदी साहित्य का प्रारंभ काल किससे कहा जाता है? किससे कहा जाता है? आदिकाल। ठीक है, आदिकाल को और किन नामों से जाना जाता है? तो इस तरह से संबंधित प्रश्न आ जाते हैं। देखिए, हिंदी साहित्य के जन्मकाल, शिशुकाल, प्रारंभिक काल अर्थात शुरुआत का समय, किसका? हिंदी साहित्य का। हिंदी साहित्य मतलब हमारी भाषा, जिस भाषा को हम बोलते हैं उसको हिंदी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि हम हिंदुस्तान में रहते हैं, इसलिए इसका नाम हिंदी रख दिया। जैसे कोई राजस्थान में कहा रहता है तो उसको क्या, वहाँ की भाषा को क्या कह दिया, वहाँ के बोलने के बोलने को क्या कहा गया, वहाँ की भाषा अर्थात बोलने को क्या कहा गया, राजस्थानी भाषा। ऐसी अगर कोई पंजाब में रहता है तो वहाँ के बोलने के को क्या कहते हैं, उसके बोलने को पंजाबी भाषा। अर्थात पंजाब में रहने वाला पंजाबी तरीके से बात करता है, पंजाबी भाषा में बोलता है, इसलिए उसको ऐसा नाम दिया गया। और हम हिंदुस्तान में रहते हैं तो यहाँ इसको क्या कहा गया, इस भाषा को हिंदी कहा गया, हिंदी का नाम दिया गया। ठीक, तो इसका जो इतिहास है, जिसकी शुरुआत हुई कहाँ से हुई, आदिकाल से, अर्थात आरंभ। कब से माना गया? एक हज़ार ईस्वी से तेरह सौ पचास ईस्वी तक। इसको किस किस नाम से जाना जाता है? जन्मकाल, शिशुकाल, प्रारंभिक काल, इन अन्य तीन नामों से इसको जाना जाता है। किसको? आदिकाल को। यहीं से हिंदी साहित्य की शुरुआत हुई।